जेन फिरेंट जोप से चड़ चल में आपका स्वागत है आज इस वड़ी में बात करने वाले आर्मड फोर्सेश मेडिकल कोलेज पूने की ग्रूप सी की बरती आपकी जो जारी की गिर थी उसका फाइनल रिजेट जारी हो चुका है ये दंग कर देने वाला रिजेट आप द आउचें आपको मैं बता दूँ कि 60 कंडिडेट भी नहीं हैं एक जाम देने एक पोश्ट के लिए आप खुद लिस्ट देख पाएंगे पूरी लिस्ट दी गई है के टेगरी वाइज कंडिडेट वाइज पूरी लिस्ट आपकी सो की गी है कितने मास्क आपके आये हैं वो है उनली चार पोश्ट थी उसमें भी 64 पर सेलेक्शन कंडिडेट का उचुका है मैं आपको पिछले वीडियो में बताया था कि आप किस परकार से आपका जो पेपर है एक्जाम पेपर जो ऑनलाइन जो लगा था उसको भी डाउनलोड करने के लिए बताया गया था लेकिन कोई भी केंडेट ध्यान नहीं देते हैं बहुत कम यूज विसे पेपर के देखने के लिए जो आये थे मैंने आपको बताया भी था कि हर केंडेट जो आर्मी ग्रूप सी की एक्जाम देता है उस पेपर को जरूर देखें लेकिन फिर भी वही हाल है यहां पे कोई भी ध्य ध्यान नहीं देता है जो भी चीज़े अच्छी बताये जाती हैं उन पर कोई भी किसी केंडेट का ध्यान नहीं रहता है क्योंकि आर्मी ग्रूप सी की सभी एक्जाम लगब रुसी परकार का टाइप के कृस्टन्स आपको देखने को मिलते हैं उसके बावजूद भी आही लिष्ट और पहले आपको दिखा दूँ कि कितनी पोश्ट किस केटेगरी पे थी और उसके बाद में लिष्ट में सबसे कम मार्क से कितने पे हैं और सबसे ज्यादा मार्क कितने हैं वो भी आपको दिखा ऊँगा ये स्क्रीन पे आप एड़ोटाइजमेंट देख सकते हैं फरवरी दो हजार चोईस में आपका ये आपका एट्रोटाइजमेंट जारी किया गया था ओनलाइन ही अपलीकेशन फोर फिल अप हुए थे अब हो सकता है बारह हजार अपलीकेशन फोर फिल अप हुए हूँ लेकिन बरांती इस वज़े से फेला दी गई कि बारह हजार एक इंडिडेट चार पोस्ट के लिए एकजाम देने वाले हैं इस वज़े से बहुत कम इंडिडेट वहां पर पहुंचे टोटल चार पदो पर ये विकेंची थी MTS मेसेंजर के लिए दोनों पोस्ट आपकी EWS के लिए थी पियून के लिए दो पोस्ट थी जिसमें से एक इंडिडेट के लिए और एक थी आपकी EWS के लिए तो इस परकार से टोटल चार पदो पर एकजाम हुई जिसमें टोटल कितने केंडेट एकजाम दिया है वो भी आपको लिष्ट के माद्दिम से पता चल जाएगा और यदि किसी केंडेट को जिसका पेपर चाहिए आंस्वर की के साथ तो मुझे टेलिग्राम पर परसनल मेसेज करके वो पेपर ले सकते हैं वो आगे की आर्मी ग्रूप सी, एरपोस ग्रूप सी सबी एकजाम में बहुत ही महतोपरन पेपर रहने वाला है स्क्रीन पे आप ये लिस्ट देख सकते हैं 21 जुलाई को एक सिंगल सेस्टन में आपकी एकजाम कंडेक्ट करवाई थी अलग-अलग ओनलाइन ही एकजाम कंडेक्ट हुई इस बार ये फायदा हुआ कि ब्लुटूथ गेंग यहां पे काम नहीं किया क्योंकि ओनलाइन ही एकजाम में पूरा जो भी हेकर वगएरा है जो चेकिंग अच्छी वही उसके वज़े से जो भी ब्लुटूथ वाले गेंग यहां पे नहीं आने के वज़े से जो भी एक्चुली में जो कंडेक्ट एकजाम दिया है टोटल चार पोश्ट के लिए आप कहां 12,000 की बात कर रहे थे 12,000 यह दि इतने केंडिडेट को बुलाया जाता तो इतने केंडिडेट कम पहुंचते ऐसा नहीं हुआ लिए ब्रहांति के चकर में आप पढ़ जाते हैं और वहाँ पे एकजाम नहीं देने जाते हैं इसी वज़े से आपकी आहलत हुई है 256 केंडिडेट वहाँ पे एकजाम देने पहुंचे थे 4 पोश्ट के लिए तो आप देख सोच सकते हैं कितने कम केंडिडेट वहाँ पे पहुंचे थे अब आपको बता दूँ कि यह जो लिस्ट जारी की है यहाँ पर आपके टोटल इस परकार से आपके मार्क्स दिये हुए यह मार्क्स आप देख सकते हैं यह लिस्ट आपको टेलिग्राम ग्रूप पर मिल जाएगी यहाँ प से इसके बाद में आपको नेक्स चलते हैं जो कि सबसे ज्यादा मार्क्स और रखते हैं कितना आप देख सकेंगे इसके बाद में जो टोटल यह लिस्ट आप देख सकते हैं ज्यादा कहीं मार्क्स हैं नहीं 50 50 प्लस 58 इतनी मार्क्स आपको 100 मार्क्स में से दिखाई दे रहे हैं यह आपकी list complete देख सकते हैं, total आपको screen पे दिखाई दे रहे, यह देखिए, peon में जो 70 number selection हो चुका है, इनका your category से selection हुआ है, मैंने list को calculate किया, इससे पता चला कि यह candidate का, यहाँ पे your category के लिए 70 number पे selection हो चुका है, तो यह candidate है, जो कि जिनका selection हुआ है, 199, जिनका आपका serial number है, उनका selection हो चुका है, इसके बाद में next जो candidate है, जिसमें EWS का selection हो चुका है, 64 पर EWS में इनका selection हो चुका है, क्यूंकि तीन post आपकी EWS के लिए थी, आपकी only peon के लिए एक post थी, जो कि your category के लिए, तो your category में 70 वाले candidate का selection हो आ है, यहाँ पे 64 वाले का भी selection यहाँ पे हो क्यूंकि 66 के बाद में और किसी candidate के marks नहीं है, EWS में, उनको छोड़कर peon में आपके 70 हैं और 69 भी आपको देखने को मिल जाएंगे, लेकिन 69 वाले का selection यहाँ पे नहीं होता है, क्यूंकि 70 वाले का selection होगा, your category में, तो यह list आप देख सकता है, जिसमें 116 वाले का selection हो चुका है, अब आपको दिखा दूँ कि जो कि सबसे ज्यादा marks प्राप्त की है, उसके जो candidate है, only 71, आप देख सकते हैं, आपके 100 में से only last 71, 71 marks जिनके एंडेट के आएं, वो EWS category से बिलोग करते हैं, वो या तो peon या messenger में, दोनों में से एक choice कर सकते हैं, पोस्ट को, तो इस परकार से जएक सकते हैं, बहुत ही कम के इंडेट पprechen लेकर आए, जो अखकर आए, इस को बड़ती आती है, उसको रिगनोर ना करें, और सबीके एक्जाम देए, जैसे कि मैंने आपको बता है कि अबगी स्लिभ्स के बारे में एर्पोर्स की जो बड़ती आ रही है, उसके बारे मे रह सकती है और कितनी merit पर आपका selection हो सकता है और क्या syllabus आपका रहेगा यह पूरी जान करी आगले next video में जो भी आपकी एरपोस्ट की बरती के आई यह उसके जान करी लेंगे जो की navy की बरती आई यह उसमें भी जान करी लेंगे यह दिए अभी तक आपने टेलिग्राम ग्रूप नहीं जोइन किया तो टेलिग्राम ग्रूप जोइन कर लीजिए वहाँ पर notification एक्जाम पेपर क्यूशन पेपर साथ में आपको जो भी आपके application फोरम प्री ओप कोश्ट उपलब करवाय जाते हैं कोई भी दिक्कत आए तो आ membership जरूर ले लें जो भी है membership की link भी description box में नीचे दी गई है तो वहाँ से join कर सकते हैं ज्यादा आपका कोश्टिंग नहीं लिया गया है लेकिन अच्छी चीज़ें आपको शीखने को मिलेंगे और आपको सबसे पहले मेरे से आप direct contact कर सकेंगे किसी भी जानकारी के लिए ज यें दूस्टो